Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे, मुझे क्या पता था कि वो आज नहीं आएगी, मुझे क्या पता था कि वो एक नंबर का झूठा है, उन्हें क्या पता था कि उनके साथ क्या होने वाला है, उसे क्या पता था कि वो उसे बेवकूफ़ बना रहे थे। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम बोलते हैं कि मुझे क्या पता था, इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम लिटिल did I know इस फ्रेज का यूज़ करते हैं, जिसका सेंस ऐसे सेंटेंसेस में मुझे क्या पता था से होता है। यहाँ पर ये जो आई है ये सब्जेक्ट है गाइस, जो कि सेंटेंस टू सेंटेंस हम चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि ही, she, we, you, दे। चलिए इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले लिटिल did आता है, इसके बाद सब्जेक्ट आता है, इसके बाद नो आता है और लास्ट में हमारा रिमेनिंग सेंटेंस आता है जो कि पास्ट टेंस में होता है, क्योंकि ऐसे सेंटेंसेस में हम पास्ट के बारे में बात करते हैं। एक बात का ध्यान रखेंगे कि मेन सेंटेंस को लिखने के पहले और नो को लिखने के बाद कॉमा ज़रूर लगाएंगे। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मुझे क्या पता था कि वो आज नहीं आएगी। Little did I know she would not come today. Little did I know she would not come today. यहाँ पर आप little did I know she will not come today मत बोलिएगा, क्योंकि गाइस ये सेंटेंस पास्ट में है। जो हमारा फर्स्ट क्लॉज है कॉमा के पहले वाला लिटिल did I know, ये पास्ट में है और उसके बाद भी हम पास्ट के बारे में ही बात कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर वुड का यूज़ करेंगे, विल का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि ये सेंटेंस फ्यूचर टेंस में नहीं है। मुझे क्या पता था कि वो एक नंबर का झूठा है। Little did I know he was a liar of the first order. Little did I know he was a liar of the first order. Of the first order means एक नंबर का। उन्हें क्या पता था कि उनके साथ क्या होने वाला है। Little did they know what was going to happen to them. Little did they know what was going to happen to them. उसे क्या पता था कि वे उसे बेवकूफ़ बना रहे थे। Little did he know they were fooling him. Little did he know they were fooling him. हमें क्या पता था कि उसने बहाना बनाया था। Little did we know she had made an excuse.
Little did we know she had made an excuse. अब एक सेंटेंस आपके लिए, मुझे क्या पता था कि वो बीमार है, इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. चलिए अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।